गुट मार्निंग एवरीबड़ी कैसे हैं आप सब्सक्राइब आप लोग बहुत बहुत अच्छे हो और बहुत अच्छा रहना भी चेए क्योंकि मैं हर रोज भोती जो हूँ रात को चिरम लगा के सोना भगवान को प्रे करके सोना और अगर भगवान को प्रे करो तो अगला लांच का प्रेपरेशन और सुबा उटके फुटा-फुट चालो जाता है मैं ब्लॉगिंग का कैम का थोड़ा लेट ओन की यूँ और लगभा 50% आप मेरा कुकिंग हो चुका है अभी भी कुकिंग चल रहा है और आज रात का भी सबजी बना के ही जाएंगे क्योंकि मैं आ रात को आगे रोटी बस राना है आटा घळा में तो अभी खरीगना है तो इसलिए आटा का डो तो मैं बना के नहीं रख सकती तो इसलिए बस रात का सब्सी बनाओंगे रात के सबजी में चिक्न ट्राइफाय बनाओंगे बहुत टेस्टी सदेने को लग रहाए पर पतानी वैसा बनेगा के लिए और अभी सुबा मार्निंग में तो फिश बन रहा है और लॉकी का डाल बना है और मैंने बिंगन का खरी बना है मैं ज़रूर आपको दिखाऊंगी कम्प्लीट हो जाने के जिए तो तब तक आप थोड़ा बहार आप आप आलकेडी का व्यू देख तो देख लिया बैलकोनी का नजारा आज वैदर बहुत क्लियर है और अभी तक नहाई नहीं है तो इसलिए फुटा-फुट खाना बना के नहां के फिर आप लगाई तो यहां पर वेजिटेबल्स थोड़ा सा चॉप करके रखा हुआ है चिकन ग्राइफ राइ बनाने के लिए और फिश को मैंने फ्राइ कर लिया है खाते टाइम वापस गरम करेंगे यहां पर आलू भाजी थोड़ा सा बना के रखे कुछ और बनाने के लिए लौकी का डाल और इधर बेंगन करी प्याज डाल के तो यही सब चल रहा है इन प्रोसेस कंटिनू तो मैं आहां दोके रेडी और आज कुछ जादा ही रेडी हो गई हूँ अच्छली जब सारा काम जल्दी-जल्दी हो जाता है ना फिर थोड़ा सा सजो तो भी नहीं लगता है कि ताइम क्योंकि हाथ में और यूजोली क्या हयता है नतल just a little highlight ह失hora panोडा तो फिर लगता है अब आज स्वाफ दॉरा पोलिश कंट नही हो जाता है तो फिर लगता है फ्योडो घर में ही तो रहना ऑक्रवी मैह जा गरोगोंया है तो फैंदी निकलना है और बहँत दिनों से हाथ में में आधा दूरा निल पॉलिश था टाइम भी नहीं मिला था तो मैंने आज रिमॉफ कर लिया तो थोड़ा सा निल पेंट लगा लेते क्योंकि टाइम है और ऐसे हाथ अच्छा नहीं लगता है तो चलिए थोड़ा सा निल पेंट लगा लेते किंड़स, कुछ़ोगोगा लेते क्व्या खुशष कर लोगा था लेते क्या है जोगता है र stalतकि लोगता है तो पेंटू़ा आपाल आपते क्योंकिश्ने क्ल淇बू पेंटाईमक comm心 खुशणीन है तो मेरा नेल पिंट लगाना हो गया है मैंने कुछ ग्रीन कलर का नेल पिंट लगाया है और मुझे अच्छा लगता है ये कलर मेरे नेल पिंट लाना कंप्लीट नहीं हुए मैं आज राइट राइट में भी लगाऊंगी पहले राइट थोड़ा सा सुख जाए और दूसरा बात है कभी भी नेल पिंट अगर जल्दी सुखाना हो तो क्या ठंडा पाने में हाथ बोलीजिए नहीं तो थोड़ा सा आइस व पूंए पर भीरे पास नहीं है और उतना जरूरात भी नहीं पढ़ता तो मैंने नहीं ख़री लाओ बस यही आज थोड़ा सा यह जचना है मुझे सजना के लिए है। बैसा ग्रीद मुझे आट सबदी जब निकविए नॉटबरु सुल नॉट है। मैं सब्सप्राइप और यह सब्सप्राइप का मैं भी ऑब बमोंसले को यह इ browsers अब भी गरब तो करना ही है दो-दो बार वही वापस डालोग फिर वापस तो मैंने उसी कड़ाई में रखिया मेरा कड़ाई अभी भी चला हुआ अभी भी साफ नहीं है मैंने आज सोचा है मार्केट निकल के मैं आउन स्टेक कर दियू कि मेरे से यह अलमुलियों वाला अचे देर तक नहीं आप लोगों का काम कितना तक कंप्लीट हुआ तो मेरा तो सारा काम खतम अभी मैं थोड़ा सा टीवी देखूंगी रेस्ट करूंगी फिर मैं जब शाम को नेकलूंगी तो आप लोगों से मिलती हूँ अभी शाम के चार बज रहे है और थोड़ा सा जाने को है और अभी तक मेरा लंच नहीं हुआ है हस्बेंट आई नहीं है इतने बिजी है टूरिस्ट वगएरा सब आई है वो सब करते करते उनको लेट हो गया और मैं हमेशा लंच के लिए उनका वेट करती हूँ तो साड़े तीम बजे तक वेट करने के बाद मुसे लग अधिन ट्रेवर अफ मी वो क्या होता है कि जब भी मैं बहार निकलने का सुष्टी उसी दिन हस्बेंट का इतना सारा काम रहते है वो लेट से आते और निकलते निकलते रात हो जाते और रात होने से मुझे प्रब्लम नहीं है आप लोगों को दिखाने में बट दिखत होता निकलते निकलते फिर छह बड़ जाएगा फिर छह बड़ जाएगा तो रात बहार अंधिरा आज यूश्वल पर क्या करें तो ऐसे ही बैलकोनी में आये थोड़ा सा उनके लिए वेट करते करते मैंने सचा थोड़ा से आप लोगों से बात कर लिया चाहिए तो ठीके चले अंदर चलते हैं कब तक बैलकोनी में भी रुके चलिए अंदर चलते हैं बाइदे टाइम मेरा लंच कंप्रीट हुआ अभी पहने पांच बज रहा है और मौसम देखिए बाड़िश भी आ गया है पता नहीं जा पाएंगे की नहीं अगर करे तो आप भी चलिएगा अगर ह अगर पारिश रुप जाए तो पहार निकलने का प्लानिंग तो है अब देखते हैं आगे क्या हुता है चीन्स उठाने आए थे पारिश हो रहा है में चलिए अंदर आज इसा मतलब हो गया है की रात का डिनर पूरा रेड़ी रोटी बनाना है अभी साड़े साथ बज़ रहे और साड़े साथ बज़े इतना जदी तो रोटी नहीं बनाएंगे साड़े नौदस बज़े तो आज मेरे पास काफी टाइम है सब कुट्स कम्प्लीट है और अभी बारिश थोड़ा कम हो गया है पर लेट मी टेल यू हिली एरिया में सब कुछ 7.30 माक्स टू माक्स एट ओ क्लॉक के अंदर बंद हो जाता है तो अब साड़े पांच पांच तक तो लांज कम्प्लीट वाता है उसके बाद बारिश आ गया साड़े चाह तक उसके तो मैंने यही सोचा है कि ठीके कल सुबर की टाइम ही निकल जाएंगे शाम के लिए बेट नहीं करेंगे और हस्बेंट से भी परमेशन ले लिया है कि आप रहो मेरे साथ चलो नहीं चलो आपका टूरिस्ट आए आपका आफिस का काम हो वगेरा कुछ भी रहे हम तो भई न सुनते हैं वागेरा कुछ नहीं है इस र assistir जीए रहेरी है मतलब एफली कि अवारी कहलब यहां कि अंन ले वी यहां के लोक पीपल कुछ श भी कुछ है मेने नहीं देखा हैं म 커피रे कास्त में beneath iterations हो मेरे कास्त में बेंग हडे मैं बहु में बहु और हु और दूसरे कुम अभी लॉंग स्पान ऑफ टाइम है तो थोड़ा सा स्कीन केर ट्रीटमेंट किया जाए पैक वगरा लगाया जाए क्योंकि सुबा के टाइम इतना टाइम नहीं मिलता राज तो बहुत ही हिकता हम एमटी है इतना बढ़ा रहे कोई फिक्स नहीं है कि हम इस जगह पे रहेंगे जब तक फिक्स या फाइनलाइज नहीं हो जाए फिर यह सब क्योंता लास्टाइम भी खरीती थे फिर जाते टाइम सेल आउट किये फिर वापस नहीं पर्चेस ले रहे तो पैसा बहुत अगर कल्कुलेट टेबल्स ग्रॉसरी वगएरा जो भी मतलब आपके वहां जो प्राइसे कई गुना ज्यादा यहां पर प्राइसे और कपड़ा फॉर्णिचर और अदर थिंग्स का तो आप छोड़ दो वह काफी मतलब जो हम लग ऑनलाइन प्राइस देखते हैं यहां पर वैसा आस पास मे पर आपको यहीं से लेना है कि कितना दूर ऑनलाइन वाला भी डेलिवर नहीं करता है तो पॉसिबल ही नहीं होता है कि वैसे करके कुछ भी मंगवाए करें तो इसलिए वहीं सोचते थे कि यह वाला ठीबल लेकी नहीं ले और एक बात है कि प्लांट के लिए भी हम मैं वहां पर शूट भी नहीं की थी मैं ब्लांट का पूछी आइड नो आइडिया मैंने पूछा कि मुझे इन प्लांट खरीतना है कि इतना है तो मह भूला साड़े तीन सो एंड ट्रस्ट मी आइखुडिन बिलीव कि एक चोटा सा उसमें एक पौदा लगा हुआ साड़े तो मेरे नेबर में जो घर में दिखा चाएगा उनके बहुत सुंदर प्लांट से तो मैंने पूछा कि आप मुझे एक्ठो देंगे हम दे देंगे तो अचा ही हुआ हम मिटी और टब लाएंगे तो मैं लगा लोगी और वो रोज है तो स्टेम काटके भी मेरा वेसवी बन और उनके पास काफी सारा है तो वो उसमें से एक दे देगी मेरे को तो कुछ नहीं होगा और यह सब खर्चा मेरे हिसाब से फाल तो खर्चा है साड़े तीनसो से एक जस्ट रोस प्लांट खरीतना इस तो मुच और यह भी हो सकता है वो लोग ना मेरे को तूरिस सोचे बिक कि जाएगा जो भी हो तो बहुत बैंगा था तो इसलिए मैंने नहीं खरीदा और कंपेर तू दाटजिलिंग और गैंटॉक दाटजिलिंग इस चीपर दन गैंटॉक भले ही आसपास में हो तो रीजन इसकी दाटजिलिंग वेस्पिंगॉल की अंडर में आता है तो इसका काफी गैंटॉक से अलग है गैंटॉक is another place in Sikkim गैंटॉक is the capital of Sikkim तो इसका सब चीज नियम वगेरा सब चीज अलग है और अगर आप Sikkim आया हुए होंगे तो आपको पता है Sikkim border cross करने के लिए आपका ID वगेरा सब कुछ चाहिए होता है दे चेक और तभी permit मिलता है और सब्सक्राइब करने के लिए तो अलग से आपको permission लेना ही पड़ेगा उसकी बिन आप जाने सकते हो गैंटॉक गाने के लिए तो बस ID चेक करते है वो लोग छोड़ देते है आप यू के एंटर बर दाजलिंग अगरा जाने के लिए तो वो सब नहीं होता है बिकॉर इस इ चां कहों दोंगे और इक स्टिक भी खरीटना था तो मैं सोची थी आज मार्केट लिख निकलूँगी तो वहन से खरीटना लिखिए अब ही ठाइम है तो थोड़ा से अ उच्याइगा चेकाउट कर लेते और एक कर फिटना है तो देखते हैं धीरे इतना सामहान खरितना और और कुछ खरीतना है, कुछ खरीतना है, कहपी रहीतना है, यह खरीतना है कि, हuteur इना गलने कि भायतना हुदरी और कहता है, क्प मीवगा है किसमें तो रहीतने लसे भाप एक हँए लग्हुण आण When the李永ग hands तो अभी थोड़ा सा skin care treatment करते हैं, आप लोग को नहीं दिखाएंगे, आज को व्लॉग में यही पे खतम करेंगे, कि इसके आगे कुछ दिखाने लाएग है, नहीं में रात का खाना भी बना चुकी हो, और skin treatment वगारा आज में आपको नहीं दिखाती हो, इस सेम कुछ product निकाल day for you also, pray कि next day God makes it wonderful, और अपना ध्यान रखिये, अपने आपको खुश रखिये, और if you are happy, your family is going to be happy, always remember that, and try to spread smile, तो आज का वीडियो में है पे खतम करेंगे, फिर बाब, हाँ और एक चीज़ में बोलना पूर गए, one of my friend, very close friend, उनने बोलाए, उनका बेटी हुआ है, उनकी ब नाम दूरना है, something unique and something different, तो उसका भी थोड़ा सा research work करेंगे, तो उसके लिए भी आज time mint किया, भगवान ने time दे दिया, और मैंने आज बोला भी एंको कि आज midnight तक मैं जरूर से आपको नाम दे जूँगी, पता नहीं उनको वो नाम choice होगा की नहीं होगा, I'm not sure about it, whether हम जो selected नाम रखेंगे, उसमें से वो उनको शरी नहीं है, कि हम जो नाम दे वही रखें, just because कि उनकी बेटी है, तो उनको जो नाम अच्छा लगे, वो रख सकते है, I can just refer, क्योंकि उनने मुझे मुझे वो responsibility दिया है, to sneak pick some names, तो मैं निकाल के ज़रूर उनको दूँगी, अगर वो I'll meet you in my next vlog.